तो एक करेंट रीजन इस चीज़ के लिए यूज किया जाता है समझ गया है जी तो डेटा स्लेक्ट करते समय इसका त्वार रखेंगा करेंट रीजन जो हमारा इसी तरह स्लेक्ट होता है तो कंट्रोल अगर दो बार करते हैं तो पूरी की पूरी शीट स्लेक्ट होती है कंट्रोल एखों करेंगे तो की पूरी 3 6 स्लेक्ट होती है करने के लिए यह आपको दिख रहा होगा हम इत प्रभी कर डेंगे लिए यह एक पर चेज़तील हमारी इसक сторон करेंगे करने का चोटा डेटा होता है कि आप क्या है कि नीचे के तरफ लेकिए कर सकते हैं तो कंट्रोल की को होल्ड करके डाउन नीचे आ जाएगा राइट आप यूज कर सकते कर सकते हैं कि अगर प्राइटा से अगर स्वेटे अगर बीच में कहीं ब्लैंक हुआ तो घर्च और आपका लाको हुआ जाना है मैं पास माली जर डेटा हजारों लाकों का डेटा है अब मुझे लास्ट में जाना है तो अगर कोई कॉलन ऐसा चूंज कर लेजिए जिसमें ब्लैंक ना हो कि इसमें ब्लैंक नो सीधे ऊपर से नीचे के तरफ आएंगे यहां होगे लेकिन अगर ब्लैंक हुआ तो कि अगर आपके डेटा में ब्लैंक हो तब लास्ट में कैसे हैं क्योंकि तब तो है पर आपको आपको देखेंगे उपर यहां पर आपको दिखेंगे यहां पर शीट करते हैं यहां पर पैंसर हजार यह एक अनुमानी देदीजे जहां तक आपका लिटा नौटफ यह पांसलाग साथ दस में पैंसर हजार दिया एंटर प्रेस किया तो सबसे लास्ट पर पहुंच है यहां पर पहुंच जिए अभी यहां से अब करेंगे तो मैं डिटा के लास्ट लिए सबसे लास है तो मैं यहां कर सर रखूंगा और मुझे पूरा डेटा सेलेक्ट करना है तो आप देखिए हों का बटन हो और एक एन तो हम लास्ट में पहुंच के कंट्रोल से और होम बटन दवाएंगे में डेटा पूरा स्लेक्ट हो जाएगा कोई ब्लैंग लेंग से कोई चक्कर नहीं रहेगा ओके इसे मैं जनरली एंड बतन दवाता हूं तक नीचे देखिए एंड मोड आ गया हमें एंडर प्रेस करूंगा तो मैं डेटा के सबसे लास तो आई है जी यह गो गया देखिए अभी भी हमें एक ब्लैंक कॉलंग इंसर्ट करके डिलीट किया था तो यह जो एंड वाला या होम का पार्ट है वो यूज से को काउंट करता है कि आपने यूज जे तक किया है तो जे तक को समझेगा हूं मतलब मैं यहां से अगर कंट् यहां पूंचे और कंट्रोल होम करता हूं तो सबसे उपर पहुंचे गा और जैसे सिफ्ट दबा दिया तो क्या होगा विडिटा स्लेक्ट हो गए तो समझ गया है विडावट इसमें नई जा ए तिए तिक रहा है है तो इस एक चीज बहुत जैसे आप जब आपने आपने तो इसमें अपना डाटा शुट करा इसलिए उपने जे तक उठाया ठीक है एक मतलब आगर जैसे माल लो अगर आप के में कहीं है अगर आप कहीं कोई स्टेज दे के अगर चोड़ को तो यह तो यह तो यह को भी आप पर था चीजी यूजिस से लिगो पांड़ करें ठीक ह कि अब बात करते हैं मल्टिपल सेलसस तो कं सेलस करने हैं तो कंट्रोल प्रेस्ट करके आप जुट्रा मर्जी उतने सेलस को सेलेक्ट कर सकते हैं जिसे कि मैं कört आ तो जितना सेल्स को मैं सेलेक्ट करूँगा यहां आप देखिए लेकिन मैं इसको कॉपी नहीं कर सकता है यहां किया है यहां किया यहां किया है सब्सक्राइं पतरवर से लेकर इस से लेकित एक स्रीज में हम कॉपी कर सकते हैं से इसके लावा पॉपी नहीं कर सकते हैं लेकिए हम सेलेक्ट कर रहे हैं मल्टिपल जब पॉपी करेंगे तो यह इकठा पेस्ट होता है अच्छा यह इकठा पेस्ट है ठीक है अब यहां पर चीज और आती है मैं एक नई फाइल खोलता हूं और में पास कई सारे शीट्स है भूण तो मैंने यहां पर क्लिक करके कई साथ शीट को इन साथ करकें अब मैं चाहता हूं कि मैं सीट्सले क्लिक करो सिप्ट और मैं सारे शीट्स के उपर कुछ टाइब करना चाहता हूं जनरली आप क्या करते हैं कि एक सीट पर फिर सेलेक्ट हो जाएगा उपर में फाइल के नेम के पास ग्रूप आजाएगा अब मैं यहां पर कुछ टाइप करता हूं मैंने आदिया टुडे और आज का डेट डाल दिया अब देखेंगे कि जितने भी सीट्स हैं सब के अंदर यह आज का डेट डाल गई सेम लोकेशन पर वह एक ही बार में इसमें मैं कंट्रोल के सीट के जगां पर कंट्रोल यूज कर हुआ है तो सीट फोर पर वर्क नहीं करेगा सीट फाइब किया तो मल्टिपल सेल सेलेक्शन सिर्फ सीट में इस फाइल में भी होता है कि अब यहां पर हम कुश्चन करते हैं कि हमने बहुत सारे अभी कुछ सॉटकर्स के बारे में आपके साथ डिस्कॉस किया लेकिं सॉटकर्स की लिस्ट कैसे मिलेगी जिसे अब आप लोग गूगल पर जाते हैं इसकी रिकॉर्डिंग हो रही है क्लास लेकर बाद आप पहले ही अलाम से आप मेरी स्कीन पर देख रहे हैं या अपना प्रैक्टिस देख रहे हैं मुझे नहीं बताना सब्सक्राइब क्यूंता है बल्सकार देख रहे हैं लिफाएक रिकॉर्डिंग महीं साथ में सीट अजह भूलयेगा वहां आप जैजिए वोरें कुण देखने आप दायरी रच लेजेए में इन टॉपिक ब्रेक्टिस करते सम्में दिहान देना है उसको नोट का लिए साथ करने की जरूत नहीं है ठीक है सर जहां मुझे जरूत पड़ेगी कि इसको आपको मैं करवा हूँ वहां मैं खुद बोलूगा कि फ्राइक हिज्जे में बेट कर दो खुद बोलूगा कि फिलहार इसके शोटी मोटे चीज़े हैं कि आप रिक सोटकर्ट लीस्ट के लिए आपको याद होगा कल की लास में आपको बताया था एक्सल है पे जाते हैं और आप सर्च करेंगे शौर्ट कट शॉर्टकट और यहां आप देखेंगे कीबूर्ड शॉर्टकट ध्यान देखेंगे इसके लिए आपके पास इंटरनेट का कनेक्शन होना चाहिए क्योंकि इंटरनेट से ही आता है क्लिक करते ही Microsoft साइट से डाउनलोड करके सारे शॉर्टकट आपको देदेंगे इसलिए क्योंकि मेरा माउस आप ट्रैक कर गएंगे कि मैं कहां कहां क्लिक कर रहा हूं तो मैंने कुछ बटन प्रेस कर दिया आपको पता नहीं चलेगा मैंने क्या किया इसलिए मैं यूज नहीं करता पर इसलिए मैं आपको पहली दूसरी ग्लास में ही आपकी कीवोड की शॉर्टकट के पूरा लिस्ट बता देता हूं कि क्या है आप अपने हिसाब से इसको देख लिए मैं और कीवोड इशॉर्टकट जरूरी क्यों है देखिए जनली आप जो माॉस से काम करते आप इसकी भीड में होता है फर्ग कीवोड कीवोड से काम करने पर माउस के पेक्षा 30% आप फास्ट काम करते हैं दूसरी माने जी किसी इंट्रिवू में आप जाएं और बंदे के सामने कीवोड पे खटा कर खटा कर खटा कर इस तरह का आवाज निकाल रहे हैं समझ जाया कि बंदा के पास experience है क्योंकि कीवोड रट्टा मारने से नहीं आता है कि प्रैक्टिस करने साथ तो प्रैक्टिस कैसे करेंगे तो मैं बच्चों को स्लिश्क देता हूं कि आप लोग जो है ऐसे सिच्वेशन में कि ऐसी ऐसे समय जो आफिस के अंदर में जिसमें हमारा काम कम हो या काम हो तो उसका डेड़लाइन करना है उस समय की बोड का यूजी करें माउस को बिल्ट अवाइट करें तो दीरे शुरुआत में आपको यह लगिया कि यह तो माउस से जल्दी कर लेता जैसे से आपके स्पीड बढ़ेगी ऐसे से आपका जो घंटे दो घंटे का फुरा आफिस टाइम हो जाएगा और अब बात करते हैं अब कीबड शॉटकर हम यहां से निकाल लिया तो बात करते हैं लिमिटेशन की मेरा मांना है अगर हम कोई चीज सीख रहे हैं यूज कर रहे हैं तो इसकी लिमिटेशन हमें पता होने चाओं इसकी प्या लिमिरेशन है यहां लीमिट्स पे जाए और अब सर्ट उप लिमिट्स करें तो एक्सल हिए सारे लिमिट्स आपको दीख जाए जाए हो आप बोलेंगे सर मुझे कोई एकजाम थोड़ी देना जो इसंटों तो याद करें हमें क्या लेना देना है वह सारी किस्ट में जुरुब पड़ती है जैसे कि यह देखी कॉलम की बिर्थ इसकी लिमिटेशन 255 करेक्टर है मालेजी आगे चल कि आप मैनुवली अगर आप मालेजी को किसी कॉलम को बड़ा कर रहे हैं तो कितना करेक्टर है उससे कि बहुत बड़ा कॉलन लेना हो और हमने लिख दिया रेंज एवन डॉट कॉलम विर्थ इक्वल टू 500 आपको एरन आएगा तो समझ नहीं पाएंगे क्यों क्योंकि कॉलन की लिमिटेशन 255 करेक्टर है लेकि इसके बारे में अगर आपको आइडिया होगा तो आप क्या कर लगाते हैं अब कितने इस लगा सकते हैं ऐसा कोई लिमिटेशन नहीं है लेकिन एक सेल के अंदर नंबर और करेक्टर टाइप करने की लिमिटेशन कि 32,777 करेक्टर से ज़्यादा एक सिल्मियाब नहीं कर सकते हैं तो जैसे आपकी फॉर्मुला के करेक्टर 32,777 करेक्टर पहुंचता है यह आपका वर्क करना बंद करते हैं ऐसे ही आप कुछ लोग बुचते हैं कि इस लोग बोल देते हैं 206 नहीं शीट करने की कोई लिमिटेशन नहीं तो हम इसको उल्लिमिटेट भी नहीं करेंगे क्योंकि सिस्टम में कम्पीटर में कोई चीज लिमिटेड नहीं होती है कैसे मान देशे मैंने एक करेक्टर ए लिखा तो यह टाइप किया कुछ चोता सब्सक्राइब स्पेस मेमोरी में लिया और हमारा मेमोरी लिमिटेड तो नहीं है न सर लिमान दिशे कि एक एक क्रिकेट मैंदान में सुई हमने रख दिया उससे क्रिकेट में कोई फर्क नहीं पने वाला है लेकिया हम सुभी रखते जाएंगे रखते जाएंगे कभी ने कभी क्रिकेट में आंधर फूल हो जाएगा रहा तो अलिमिटेड नहीं कह सकते हैं लिमिटेड नौट डिफाइंड डिपेंड डिपेंड सिस्टम कैपसेटी ऐसा कहना सही रहेगा क्या यह चीज़े आप एक पर स्टडी कर लेते हैं आपको दो चीज पढ़ने के लिए बताया हेल्प से पहला शॉर्टकर्ट और दूसरा हमने क्या बताया आपके साथ दूसरा हमने बताया अपको लिमिटेशन अब चलिए हम बात करते हैं थोरी सी और चीजों के बारे में जैसे हर सेल की परपर्टी होती है अगर मैंने यहां पर 25 टाइप किया अंपर मारते नंबर साइड में हो जाता है अगर हम कोई टेक्स टाइप करेंगे तो वह आपका लेफ्ट और राइट इस तरह से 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 रिए होता है किसी भी नंबर के साथ अगर आपने टेक्स डाल दिया तो उस पर आप कोई कैलकुलेशन नहीं कर सकते हैं ठीक है जब डालेगा तो डेट डालने से पहले अपना सिस्टम डेट चेक किजिए तो मैं आज का डेट डालना है तो 30-9 डालोंगा अंटर मानों का डेट आ जाएगा आपका सिस्टम हो सकता है कि MMDDY हो तो आपको 9-30 डालना तो आप चेक कर लिजएगा उस हिसाप से डाले ठीक है अब हम आपको प्रैक्टिष शीट आपको भेज देते हैंract टीक अब के आपको डिली प्रैक्टीश चीट देंगे शहान मुझे हैं आपको आपको जरूरत यह तो यहां प्रहुद आपको क्रणास प्यक्वाटी से ल ऋफ स्चेहर published हम्हाऊ यहां सबसे पहले मैंने यहांप एक डिया है और यहां पे स्लेक्षन के भहुत सारे शौर्टकर्स दिये हैं जो आप यूज कर सकते हैं टाइप यह कुछ नहीं है जैसे कि आप जब भी अमको नमबर ढालते हैं तरह रहा है टेक्स आपका डिफॉल्ट राइट में आता है हम नमबर को सिंगल कोट लगा आपके यह तो किसी भी टेक्स पे हम लोग सकते हैं नहीं कर सकते हैं अब इसे कि आप कुछ लोग बोलते कि इसमें कैसे होगा तो बेसिकलिए इसमें अपलाई किया गया है जो की आरेस अलग से डाला गया है इसलिए इस पर हमें कर रहे हैं कि दिख रहा है एक टेक्स्ट लेकिंग एक्च्छुली में क्या है कि है नमबर ठीक है डेट का फॉर्मिट अपनी इस आप से चेक कर सकते हैं इस पर्मुला के बारे में हम आपको अगली क्लास में डिसकर्स करेंगे तो फिलहाल इसको छोड़ दीजिए उसके बाद प्रैक्टिस में आपको सारे शॉटकुट यहां प्लाई करने हैं और आपको एक जो है कैस्ट मेंबो आपको बनाना है इस फाइल में आपको पेज देता हूँ वाट्सप कर दो यह मेल कर दो मेरे वाट्सप सब्सक्राइब मेरी करते हैं सब्सक्राइब आपको मिली गई